नमस्कार दोस्तों लटकन को किस तरीके से अच्छे से और मजबूत लगाना है यह मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा आप देखते हैं यह लटकन हमने ले लिए यह रेडिमेट लटकन है इसमें दो जो है वो पल्लों पे लगेगी और बाकी पल्लों के वीच में मैं आपको आगे वीडियो में समझाता हों देखिए अभी यह पल्लों में नगाने केलिए पहले लगाने है बस सीधा इसमें सवीड से लगाकर के थिए शोफी से मस कुछिस तरीके सा लगा करके आपको हाथ से गिठान मारने है दोस्तों इसमें हाथ से गिठान मारने अच्छी तरीके से दोनों तरफ से पलटा के देखिए आप वीडियो में देख पात एक बार गिठान मारने के जो लटकन है उसको दूसरी तरफ पलटी करके फिर उसमें भी हमें बांध लेना है इसे और चलिए कट कर देते हैं यह देखिए बंद गया अब इसी तरीके से पलो का जो दूसरा उटा है उसे भी हम बांध लेते हैं अब चलिए बंद गया अब चो छोटी लिए लटकन है वह हमारी बारा पीस की लटकन है इदी के तीन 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 और तीन तो बारा पीस की लटकन है तो जो यह पल्लो है इस पल्लो में हमें दो भाग कर लेना है पल्लो को डबल कर लेना है और हमें इसे टेप से मेजर्मेंट कर लेना है कि हमें इसमें जो कौन सी बुटी कितने इंच के उपर लगानी है तो हमारी बारा बारा जो बुटी जानी के लिए सबस्टों कर लेते हैं कितनी लग रही है कि देखिये सबहतीर के उपर एक बुटी जो है हमारी वह लग रही है सबातीन सबा तीन इसकी ऊपर जैसे हम रखेंगे तो यह सारी जो बुटिया है वो उसमें सेट हो रही है मार्किंग कर लेते हैं मार्किंग करने के बाद our हम इन भूटियों को लगाना स्टार्ट कर देंगी फिर इसमें गलू का यूज जो है वह वहां होता है वौह हम आपको आगे बताती है सारी बूटियों को जिस तरीके से इमने पल्लो में जो लगाया था दागे से दिखिए आटलर दागा है और इसको इस तरीके से पिरो करके जब हम इसे बांदेंगे उससे समय दोस्तों आपे ध्यान रखना है कि हमें बांदना कैसे यह देखिए इक लोज अप वीडियो दिखा रहा हूं आपको पास से यह इस तरीके से पलटा करके फिर इससे बांदए वह जो लटकन है वह आपकी अकडद गि नहीं एんなए वह बराबर रहेगी ऐसे लटकती रहेगी वरना एक तरफभ से बांदेंगे आप तो वह लग जाएगी लटकन प्रौकर रचके minor dough flour को लटक हैंमें देखेंट कर लेते हैं गुठीम के तयार हो गए अब हम इस फैबरीक्ग्लू का यूज और जहको हमने जो गिठान मान दिस है उस कि अर canvas on के ऊपर हमें ृफधाद की तरीके से लगा देना है तकि जो गिठान हमने मान दिस है त्यूकिए धागे ज लगा लेने से जो लटकन है वो इतनी मजबूत हो जाएगी कि गिठान उसकी बहुत अच्छे से मजबूती से छिपक जाएगी और धागे के रेशे भी नहीं निगलेंगे बराबर लग जाएगी तो हम सब सारे जो जहां पर हमने गिठान लगाई है उन गिठानों पर फैबर अब जाएगी तो हमने पर लगा दिया है अब जो एक्स्ट्रा जो हमारा थ्रेड है जो धागा हमारा एक्स्ट्रा बचा हुआ है उसको भी हम कट कर लेंगे नमस्कार दोस्तों ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए मेरे यूटूब चैनल को सब्सकाइब कीजिए बैल आइकॉन को प्रेस कीजिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जिरूर कीजेगा धन्यवार